Hello Guys, this is Shoghattar Guys आज इस वीडियो में बात करने वाला हो Xiaomi Redmi Note 8 Pro के बारे में और यह Redmi Note 8 Pro और Redmi Note 8 यह दोनों डिवाइस थी चाइना में कुछी दिन पहले लाँच हो गया था तो आभी इस वीडियो में बात करने वाला हो Redmi Note 8 Pro के बारे में यह FAQ यह वीडियो होने वाला है तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसकी प्राइजिंग के बारे में तो यह जो डिवाइस है यह चाइना में इसका जो बेज विरेंट रेड्मी नोट 8 Pro का वह 64GB वह लाँच हुआ था अगर चाइना की करेंशी को इंडिया करेंशी में निकल के आता है लेकिन अभी के टाइम में हम बोल सकते हैं कि यह जो डिवाइस है इसका जो बेज विरेंट रेड्मी नोट 8 Pro का इंडिया में आ सकता है तो मैं यह बोल सकते हो कि यह जो डिवाइस है यह चाइना की प्राइजिंग से 2000 देर 2000 की ज्यादा प्राइजिंग में हमें इंडिया में देखने के लिए मिलेगा तो हम बोल सकते हैं कि 16,000 की प्राइजिंग रेड्मी नोट 8 Pro का 6GB प्लाइस 64GB वाल वाला है 8GB वाला हमें लगबग 20,000 की प्राइजिंग में मिल जाएगा अभी अगर बात करें लाँचिंग की तो कुछी दिन पहले तो चाइना में लाँच हो गया ही था जैसे कि मैंने पहले बताया था और अभी शियली हमें ऐसा न्यूज मिल गया है कि इंडिया में आते बात का बात करते हैं अगर व्लक यह किई तो फुरा सा जादा है 200 ग्राम लेकिन बैटरी के हिसाबसे ठीक हैं लोता है तो यही है बात बाक कि अगर फ्रॉंड ऊडर्ब लाइक नॉज देखने के लिए और जो बेजल सेना वहीं कापी हत्त पकम है और साइट की चीन जो है बहुत ही तिन बजर हमें यह यह देखने कके लिए बाकि युएस वी टाइप शिरीज में देखने के लिए यह से इसरीज में यह दिए ब्लस्टर नहीं तो बिलता है यह अगर सिम भात कर तो यह था थी मिलता है नहीं बहूंत ₹ सबाइस सब्सक्राइब बोलूँगा लेकिन अच्छा ही डिस्प्ले हमें देखने के लिए मिलता है 6.53 इंच का फुल इजडी प्लस पैनल हमें देखने के लिए मिलता है पहले बहुत सरे रियुमर आया था कि एमल भी मिलेगा इंडिस्प्रेंगर्पिंट स्कैनर नहीं है लेकिन गाइस जी स्पेसि है इस बजट में लांच वा है लुट ही अच्छा और यह हंमें लिकेट कुलिंग का वी सिस्टम मिलता है जो बहुत है अच्छा ओद बहुत हैं बहुत ही पर मोबाल ज्यादा हीट अप भी नहीं होगा और जीप्यू की बाद कर तो यह आप हमें माली का जीप्यू देखने के लिए मिलता है जो गेमिंग के लिए बहुत ही अच्छा है और फ्लैक्शिप लेवल का हम बोल सकते तो गेमिंग बहुत ही मस्त कर सकते इसमें कोई भी कोई खेल सकते हो मैं ये अपेल के टाइम में बोल सकते हैं ऐर फो टनायट भी गाल सकते है औरम भेल के एगर लए और काया सब्सतिर कोई कई बहुत ही लॉट है और ब्लंफाने का बाद के मेंе बहां पर बात कर अबें एक बाक्स के अंदर ही 18W का एडप्टर मिलेगा बाकी यह मुबाइल QC4 Plus को भी सपोर्ट करता है तो बहुत ही फास्ट चार्ज कर देगा तो चार्ज के बारे में अभी बात करते है तो यह पर हमें 64 Mbps का देखने के लिए मिलता है जो सेंसर है वो सैंसंग का ISOCELL GW1 ब्राइट सेंसर है तो यही में सेंसर हमें देखने के लिए और इसे हम बोच रहते हैं वाल्ड का फास्ट 64 Mbps बाला क्यामरा चो कि कोमर्शियली ल यह पर देखने के लिए मिलता है और इसका जो कैमरा सेटप रहना वह एकदम रडम के 20 प्रो जैसा ही जाज़ा कि आप देख सेटेप और यहां थोरा सा कैमेरा बंप भी देखने के लिए मिलता है बाकि अगर फ्रॉंट केमेर की बात कर तो यहां हमें 20 Mbps का फ्रॉंट केम इसमें वाला है उसमें वाइडबाइन अलवान का भी साइटिपिकरिशन मिलेगा चैमेरे टु एपे अनबल होगा इसके मतब गूगल कैमरा आप बेजी जाग इंस्टॉल कर पाएंगे डूल सिम भोल्टी सपोर्ट करेंगा और इंडिया इंडिया में देखने के लिए मिल तो हम बोल सकते कि लगबग October end में ये डिवाइस लाँच हो सकता है और प्राइजिंग की बात करें तो 60GB प्राइज लगबग 16,000 की प्राइज में ये डिवाइस मिल सकता है तो 16,000 की प्राइज में अगर इस स्पेसिफिकेशन को देखा जाए तो मैं यही बोलूँगा गेमिंग के लिए बहुत ही अच्छा स्मार्टफून होने वाला है बजट में तो भाल अभी के टाइम में हम इतना ही बोल सेकते हैं बाकी गाइस आप मुझे नीचे को में ज़रूर बताना कि आपको इस डिवाइस का स्पेसिफिकेशन देखकर कैसा लगा है आप मुझे जरूर बताना नीचे को में तो फिलाल के वीडियो में इतना ही वीडियो अगर को बसंद आया तो वीडियो को रचिए लाकिट शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूला मेरना मरे शोरी को तर मिलता हूँ अब से गोड़ने एक्साइडिंग वीडियो में तब तक लिच्छाए हिंद बंद मातरम